ओके, सो HSRP की configuration की कॉन्सेप्ट की बात कर चुके हैं। यहाँ पे एक सिनेरियो है जो हमने लास्ट में डिस्कस किया था, है ना, लास्ट वीडियो के लास्ट में, है ना। तो वो सिनेरियो था कि जब आपके राउटर पे you know कोई दिक्कत आती है, मान लो ये राउटर डाउन हो जाए या फिर ये इंटरफेस डाउन हो जाए, इट मींस कि जब HSRP जो बाकी राउटर्स पे चल रही है उनको <clears throat> एक आइडिया हो जाता है कि जो एक्टिव राउटर था वो डाउन है, है ना। उस केस में वो एक्ट कर सकते हैं और स्टैंड बाय एक्टिव बनेगा और लिसनिंग वाला स्टैंड बाय बन जाएगा। तब तक तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक दो सिनेरियो और हैं, अगर मैं चलता हूँ, ये नहीं था, ये वाला Interface tracking की अगर आप बात करते हैं कि भाई सिनेरियो वन है जब क्लाइंट साइड पे HSRP डाउन है, है ना, मतलब कि जहां पे हम HSRP की बात कर रहे हैं वो डाउन हुई, तो ऑब्वियसली जो बाकी राउटर थे वो स्टैंड बाय टू एक्टिव और वो सब जो मैंने अभी बताया आपको। ओके, लेकिन सिनेरियो टू क्या बोलता है कि link between ISP and client is down. तो यहाँ पे अगर मान लो मेरे पास ऐसा हो कि जो ये लिंक है अपना कौन सा, कि दिस वन है ना, तो या तो ये डाउन या फिर ये डाउन, मतलब कि इंटरफेस ये है और ये आपका हुआ टोटल लिंक, मतलब कि इस लिंक में कोई दिक्कत आती है तो, तो यहाँ पे तो कोई असर नहीं पड़ने वाला ना, यहाँ पे तो कुछ नहीं चेंज हो रहा। तो ये जो आपका HSRP का डोमेन है it will be unaffected by that. तो ये अगर एक्टिव था तो ये एक्टिव ही बना रहेगा, ये लिसनिंग में था तो ये लिसनिंग ही बना रहेगा, और ये स्टैंड बाय था तो ये स्टैंड बाय ही बना रहेगा, ठीक है। इसके लिए हम क्या करेंगे कि HSRP के अंदर ना मैंने बताया था, अगर शुरू में याद हो आपको बिल्कुल फर्स्ट वीडियो में इंट्रोडक्शन में, इसमें ना एक इनबिल्ट ट्रैक होता है, इनबिल्ट ट्रैक। उस ट्रैक को अगर आप इनेबल कर देंगे और बाइंड कर देंगे इस इंटरफेस के साथ कि अगर यहां से डाउन हो या फिर ISP की साइड से, तो लिंक तो डाउन हुआ, मतलब यहाँ पे तो कोई ट्रैफिक नहीं आएगी जाएगी। तो ये जैसे ही HSRP इसको सेंस करेगा और बता देगा किसको, अपने HSRP के प्रोसेस को, और HSRP फिर उसको क्या बोलेगा कि हाँ अब मैं रिएक्ट कर सकता हूँ। अब उसमें काम क्या करेगा ये, हाँ तो थोड़ा सा इसको समझ लो, जो ट्रैक है वो काम करेगा प्रायोरिटी के बेस पे। तो एक तो ये जानना जरूरी है हमें, है ना, कि एक्टिव किसके बेस पे बना होना चाहिए राउटर आपका, प्रायोरिटी के बेस पे, क्योंकि ये रिएक्ट कैसे करेगा, प्रायोरिटी को कम कर देगा, ताकि अब ये no longer it could be active router. लेकिन ध्यान ये रखना है कि डिफॉल्ट जो प्रायोरिटी कम करता है वो ये टेन से करता है। तो अगर आपकी प्रायोरिटी यहाँ पे 110 होती तब तो वो उसको कम कर देगा और वो आ जाएगा 100 पे। तो फिर अगर बाकी सब पे 100 थी तो वो हाईएस्ट आईपी के बेस पे क्या कर लेगा आपका, you know, नए एक्टिव राउटर का सिलेक्शन कर लेगा। तो ये एक्टिव बन जाएगा और ये आपका स्टैंड बाय बन जाएगा, ठीक है। पर दिक्कत ये हो, अगर दिक्कत तो क्या है कि मान लो आपने कहीं इस पे ज्यादा प्रायोरिटी कर रखी, क्योंकि 110 ना होकर ये प्रायोरिटी थी आपकी 130 फॉर एग्जांपल, 140, 150, अब क्या होगा, अब ये बाय डिफॉल्ट जब 10 से रिड्यूस हुआ रिएक्ट होने के बाद, तो ये तो 120 ही हुआ, पर अभी भी प्रायोरिटी ज्यादा है और डिफॉल्ट जो एक्टिव का सिलेक्शन है वो किसके बेस पे होता है, प्रायोरिटी के बेस पे, तो ये तो अभी भी एक्टिव बना रहेगा। तो आप क्या चाहते हो कि भाई मेरी जो प्रायोरिटी डिक्रीमेंट हो वो एक पर्टिकुलर वैल्यू से हो, ना कि डिफॉल्ट वैल्यू से। तो यहाँ पे मेरी कितनी है 30, तो मैं 40 से कम कर दूंगा तो मेरी प्रायोरिटी 130 माइनस 40 कितनी आ जाएगी 90 पे। तो अब आपको पता है ये प्रायोरिटी कम हुई, इसकी ज्यादा है, इसकी ज्यादा है उससे। अब ये आईपी के बेस पे इनमें से ये क्या बन जाएगा अगेन एक्टिव, और ये क्या बन जाएगा स्टैंड बाय। तो ये एक प्रोसेस है, हम समझ लेते हैं कि अगर हमारा लिंक डाउन होता है तो फिर कैसे हम you know इसके अकॉर्डिंग रिएक्ट कर सकते हैं। <clears throat> तो आर वन पे चल के कर दो सीरियल जीरो बाय जीरो को डाउन, या फिर आईएसपी पे जाके सीरियल जीरो बाय जीरो को डाउन कर दो। चलो मैं आर वन पे हूँ तो इसी को कर दूंगा ना। पहले एक बार मैं देख लूं, लास्ट टाइम वाला ही है सिनेरियो एज इट इज, कि भाई मेरा पिंग आ रहा है कि नहीं सबसे पहले तो, और अगर आ रहा है तो फिर मेरा एक्टिव राउटर फिलहाल कौन है, आ तो रहा है। चलिए जी ट्रेस कर लो एक बार, आपका 1.1 है तो 1.1 आपका एक्टिव राउटर होना चाहिए। डू शो स्टैंड करोगे तो जी अच्छी बात है, ये एक्टिव राउटर है। आर टू जहां तक मुझे ध्यान है ना, क्योंकि कंटिन्यूअसली बना रहा हूँ ये वीडियोस में, तो ये लिसनिंग में होना चाहिए यस, हाँ ये लिसनिंग में है। और ऐसे ही अगर आप चलोगे यहाँ पे तो डू शो स्टैंड बाय, तो यहाँ पे लिखा ही आया है तो स्टैंड बाय है, तो ये स्टैंड बाय मिलेगा। चलिए अच्छी बात है। तो जी आर वन पे अब अगर मैं जाता हूँ और क्या कर देता हूँ, interface F A zero by zero. तो पहले चलते हैं जहाँ पे हमने स्टैंड बाय को you know इस HSRP को इनेबल किया हुआ है स्टैंड बाय, और ये ध्यान रखना है ग्रुप का नंबर वही हो जो आपने पहले किया हुआ है, कौन सा था 250, ना कि किसी और में, नहीं तो फिर ये जो आप चाहते हो वो उस ग्रुप में नहीं होगा। चलिए जी, तो यहाँ पे आप अगर देखोगे एक ऑप्शन आता है आपके पास ट्रैक का, प्रायोरिटी ट्रैकिंग लिखा है ना, प्रायोरिटी के बेस पे करता है ये। तो ट्रैक, तब ट्रैक में क्या चाहते हो आप कि ट्रैक में आपका जो इंटरफेस है, ठीक है, तो कहीं पे लिखा होगा सीरियल, उसको ट्रैक करना, कौन से वाला इंटरफेस है तुम्हारा जीरो बाय जीरो। अब अगर डिफॉल्ट इसको एज इट इज एंटर कर दोगे तो ये क्या करेगा, आपकी प्रायोरिटी को 10 से डिक्रीमेंट करेगा। जैसे डू शो स्टैंड करूं मैं अगर अभी, तो आप यहाँ पे देखोगे ट्रैक के हिसाब से कि ट्रैक इंटरफेस जीरो बाय जीरो पे है, डिक्रीमेंट 10 का है, स्टेट अप है, ठीक है, अभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो इसलिए प्रायोरिटी भी 150 है, क्योंकि अगर आप do show IP interface brief check करते हो तो serial zero by zero is up, line protocol is up, no problem. अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे सीरियल जीरो बाय जीरो को कर दूं शट डाउन, तो ये देखिए प्रोटोकॉल डाउन हुई, और लेकिन क्या अब HSRP कोई फर्क पड़ने वाला है? नहीं, चेक कर लेते हैं। डू शो स्टैंड 150 प्रायोरिटी थी, 10 से कम होगी, डिक्रीमेंट बाय 10, तो ट्रैक की स्टेट तो डाउन है अभी सीरियल की, लेकिन अभी भी ये एक्टिव ही है क्योंकि मेरी प्रायोरिटी अभी भी इसकी सबसे ज्यादा है। बाकी के अगर चेक करोगे ना यहाँ पे तो प्रायोरिटी कितनी है, डिफॉल्ट प्रायोरिटी है 100। और इवन आप यहाँ से भी चेक कर सकते हो कि स्टैंड बाय राउटर आपका ये है, उसकी प्रायोरिटी 100 है, वो कैसे एक्टिव बनेगा। तो उसके लिए अपने पास फिर क्या फंडा है कि फिर मैं इस जो ट्रैक वाली कमांड थी ना, और पहले तो मैं एक बार इंटरफेस चेंज कर लूं क्योंकि मैं सीरियल में हूँ, एफ ए जीरो बाय जीरो पे जाके अब ट्रैक की कमांड में आप प्रायोरिटी को यहाँ से क्या करोगे, लिख दोगे कि भाई मेरे को प्रायोरिटी मान लो 50 से कम करनी है, ठीक है। तो जब ट्रैक डाउन होगा इस केस में तो आपकी प्रायोरिटी अब 50 से डाउन होगी। तो डू शो अगर आप स्टैंड करोगे, ठीक है, अभी कितनी दिखा रहा है 100, तो देखो 50 करना भी हमारे लिए ठीक नहीं हुआ क्योंकि अभी भी 100 इसकी है और स्टैंड बाय की भी कितनी है 100, और ये फिलहाल एक्टिव बना हुआ है तो दूसरा एक्टिव बन नहीं सकता क्योंकि प्रायोरिटी सेम है, अगर कम ज्यादा हो तो हो सकता है। तो एक और काम करता हूं मैं, इसको 50 की बजाय ना 55 या 60 कर दो। अब अगर आप देखोगे तो चेंज होगा आपका HSRP में राउटर का इलेक्शन। ये देखिए जी किसमें चला गया, स्पीकिंग में। फिर वो देखेगा कि फिर मेरे को लिसनिंग में जाना है या स्टैंड बाय में जाना है, उसके हिसाब से। तो ये आई गेस लिसन में रहेगा क्योंकि बाकी दोनों की प्रायोरिटी इससे ज्यादा है, ठीक। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं और या फिर तब तक चेक कर लेते हैं हम डू शो स्टैंड। तो ये देखिए किसमें है आपका, लिसनिंग में, क्योंकि आपकी प्रायोरिटी क्या होगी 90। ये R2 किसमें चला गया अब आपका स्टैंड बाय में, जो पहले किसमें था लिसनिंग में, और R3 जिसपे हाईएस्ट आईपी थी वो किसमें चला गया आपका एक्टिव में, जो पहले किसमें था आपका स्टैंड बाय में। तो ये थोड़ा सा एक फंडा है जो आप यूज कर सकते हो ट्रैकिंग के लिए। और ये ट्रैकिंग किस बेस पे की है हमने, जब हमारा सिनेरियो ऐसा कि मेरी जो line protocol directly connected link की है वो डाउन है। एक सिनेरियो और हो सकता है आपका, अगर मैं आपको दिखाऊं पहले तो एक बार यही दिखा देता हूं थियरी आपको कि Interface Tracking वाली है ना। तो सिनेरियो 1 जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया था, सिनेरियो 2 जो अभी डिस्कस किया है, और एक और सिनेरियो जो है वो आपको देने वाला हूं, आप प्रैक्टिस करिएगा और हिंट और सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है, फिर भी ना हो पाए तो मेरे को let me know in the comments and all. तो ये सारी कमांड्स यहाँ पे लिखी हुई है ना, प्रायोरिटी वाला जो डिक्रीमेंट डिफॉल्ट डिक्रीमेंट है, और you know yes scenario 3 is the I ISP itself is down, मतलब कि प्रॉब्लम अब ना तो यहाँ पे है, अगर आप देखोगे आपके इस राउटर पे, मतलब ये राउटर ओके रिपोर्ट है, ये लिंक जो है ये भी ओके रिपोर्ट है। चलिए अब इस साइड पे आईएसपी के अदर एंड पे दिक्कत है, तो अब आप क्या कर रहे हो कि भाई आपको कैसा पता चले कि उधर प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आप एक एक्सटर्नल ट्रैक होता है।
ठीक है, वो लगा सकते हो। और इसमें क्या ट्रैक करना है आपको कि ये जो यहाँ पे लूप जीरो वाला इंटरफेस है, तो जो आपका डीएनएस एक्चुअली वो आप ट्रैक कर लो। तो एक ट्रैक एंड लेट्स से 50 के नंबर से मैंने बना दिया, ये ग्लोबल मोड में बनाना है, थर्ड मोड में, और इंटरफेस पे HSRP में नहीं। तो इसमें क्या करना है फिर आपको ट्रैक 50 में और आईपी रूट बता दो कहाँ तक के लिए आपको रीचेबिलिटी चेक करनी है, eight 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 zero two five five two five five two five five zero. तो यहाँ पे रूट और सबनेट मास्क दोनों मांगता है, जैसे स्टैटिक राउटिंग में मांगता था। लास्ट में बोलोगे रीचेबिलिटी, कि जब तक इसकी रीचेबिलिटी अप है आपके एक्टिव राउटर तक, तब तक कोई दिक्कत नहीं है, स्मूथ है, चलने दो जैसे चल रहा है। जैसे ही आप ये वाली रीचेबिलिटी का यू नो मान लो वो होगी अफेक्टेड, मान लो इस पे जाके ना आप आईएसपी वाले राउटर पे इंटरफेस लूप बैक जीरो को शट डाउन कर दो, कर दिया, उसकी वजह से अब क्या होना है कि इस पे इंपैक्ट पड़ेगा। पर अब ये रिएक्ट कैसे करे, उसके लिए आप क्या करोगे, इंटरफेस में जाओ, जो आपका HSRP इनेबल्ड इंटरफेस है उस पर लिख दो आप स्टैंड बाय ट्रैक 50 एंड फिर डिक्रीमेंट, वही डिक्रीमेंट का कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि डिफॉल्ट प्रायोरिटी 10 से कम होती है और आपको करनी है ज्यादा, क्योंकि इसकी 150 थी तो आप 60 लिख दोगे। तो ये सारी कमांड्स कॉन्फ़िगरेशन जब आप करोगे अपने एक्टिव राउटर पे, तो ये कुछ ऐसी कमांड्स है। देखो ये थियरी मैंने लिखी हुई है, देख लेना। How to solve this problem using the external track in the global mode. वो मैंने आपको अगर दिखाऊं, मैं यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ ये इंटरफेस की कमांड है इनबिल्ट ट्रैक के लिए, और ये वाली कैसी है आपकी ग्लोबल मोड की कमांड है, ठीक है। तो ट्रैक 10 आईपी रूट, ये जो मैंने बताया आपको अभी, शो ट्रैक और नंबर लिखोगे तो आपको दिखा देगा वो ट्रैक बना हुआ कि किसके लिए बनाया हुआ उन्होंने। और ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, प्रीएम्पशन इनेबल होनी चाहिए क्योंकि प्रायोरिटी के बेस पे काम करेगा ये। चलिए जी, तो इसको <clears throat> ट्राई करना और अगर हो जाता है तो मुझे बताना जरूर, तो अच्छी बात है जी। चलिए, तो आई गेस काफी है इस वीडियो में, और अगली वीडियो में हम बात कर लेते हैं वीआरआरपी, एंड आई गेस कर लेंगे आप लोग, वीआरआरपी में भी ऐसा कुछ बताने वाला होगा नहीं, तो थियरी डिस्कस करेंगे, लैब में आप पे छोड़ता हूँ। एक लैब में मैंने आई गेस ऑलमोस्ट इतना कुछ बता दिया आपको कि अगर आप वीआरआरपी, जीएलबीपी वगैरह करने लगोगे अपने आप से, तो वो स्टेप मैं यहाँ पे दे दूंगा आपको नेक्स्ट वीडियोस में, जब हम वीआरआरपी और जीएलबीपी की थियरी डिस्कस करेंगे, तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है आपको। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, bye bye, take care, yes keep smiling.